दोस्तों, baat chit ke Master कैसे बने, राइट? baat chit ke Master कैसे बने, कैसे बात करें कि लोग आपको सुनना चाहे, क्या बोले, किस तरीके से बोले कि लोग आपको जब सुनना शुरू कर दे तो आपको सुनते रहे और आपकी बातों के साथ इंगेजमेंट उनका बना रहे और लोग आपको सुनते रहे, ऐसा कैसे हो सकता है? दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Communication skills को आप नेक्स्ट लेवल पे कैसे लेके जा सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि मैंने Communication skills के ऊपर बहुत सारे वीडियोज़ आपको दिए हैं। अगर आप रेगुलर मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो आपको पता चलेगा कि मैंने बहुत सारे वीडियोज़ आपको Communication skills को सुधारने के लिए मैंने दिया है। तो इस वीडियो में भी हम लोग बात करने वाले हैं कि Communication skills को नेक्स्ट लेवल पे आप कैसे लेके जा सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। मैं आपके साथ में आलम महमूद, मैं इस चैनल पर Communication skills के ऊपर सेल्स एंड मार्केटिंग पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए रेगुलर पावरफुल वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो मैं इस वीडियो में आपको टोटल सेवन पॉइंट्स दूंगा। अगर इस सेवन पॉइंट्स पे अगर काम करते हैं आप तो आप भी एक अच्छा कम्युनिकेटर बन सकते हैं और आपका Communication skills नेक्स्ट लेवल पे जा सकता है। तो सबसे पहला नंबर जो मैं आपको टिप देना चाहता हूं ताकि आपको लोग सुनता रहे कि use the name of the person, जिसके साथ आप बात कर रहे हैं उसका नाम जो है आप हमेशा अपने जुबान पे रखिए। मान लीजिए कोई सामने वाला राम है तो उसको बार बार बोलिए यस राम भाई आपने बिल्कुल सही कहा। अगर कोई रहीम है तो यस रहीम जी आपने बिल्कुल सही कहा, रहीम चाचा आपने बहुत अच्छा कहा, आइए रहीम चाचा बैठिए, रहीम चाचा आप क्या लेना चाहेंगे। मतलब सामने वाला का नाम जो है आपको हमेशा आपको उच्चारण करना पड़ेगा, सामने वाले का नाम को हमेशा आपको बोलना पड़ेगा। इसके पीछे का साइंस बताता हूँ मैं आपको कि इस दुनिया में हर एक व्यक्ति को अपना नाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। सुनो, आपको भी अपना नाम बहुत ज़्यादा प्यारा है। सुनो, आपको भी जब आपका नाम बोलकर कोई पुकारता है तो आपको बहुत अच्छा लगता है। तो सेम उसी तरीके से दोस्तों कि हर व्यक्ति को अपना नाम मोहब्बत होता है, हर व्यक्ति को अपना नाम से मोहब्बत होता है, जैसे कि आपको है। तो हमेशा लोगों को उसके नाम से पुकारिए। अगर बड़ा है तो इज्जत दे के पुकारिए, छोटा है तो उस तरीके से जो है उसका डायरेक्ट नाम लेके पुकार सकते हैं। कहने का मतलब है कि आपको उसका नाम को यूज़ करना है बातचीत के दौरान में, तो सामने वाले से आपका एंगेजमेंट बन पाएगा और सामने वाला आपकी बातों को सुनना चाहेगा और आपकी बातों को सुनते रहेगा। ये चीज़ आपको हमेशा जो है ध्यान रखना है। अगला जो यहाँ पे पॉइंट है कि मिररिंग समवन्स, राइट? मिररिंग करना पड़ेगा। मिररिंग उसके मूड को, उसके साउंड को, उसके वॉइस को मिररिंग करना है। मिररिंग का मतलब क्या है कि सामने वाला जैसे बोल रहा है, राइट, तो उसी अंदाज में आपको बात करना है, उसी तरीके से आपको बात करना है, उसको मिररिंग करना है, उसी तरीके से आपको जो है बातचीत को रखना है। सामने वाला जिस वॉल्यूम के साथ में बोल रहा है, जितने ऊंची आवाज़ में बोल रहा है, आपको भी उतनी ऊंची आवाज़ में बोलना है।
सामने वाले के साथ।
सामने वाला निराश होकर बोल रहा है तो निराश होकर बोलना है, सामने वाला खुशी के खुशी से बोल रहा है तो आपको खुशी से बोलना होगा। सामने वाला बहुत दुख में है तो आपको एक्साइटमेंट देना चाहते हैं उसको, लेकिन उसके सिचुएशन को आप समझिए और उसके अकॉर्डिंग उसको जो है बातचीत आप रखिए वहाँ पे, मतलब उसको मिररिंग करना, वो सामने वाला जैसे बोलता है सेम उसी तरीके से आपको बात को रखना है। सामने वाले का सिचुएशन, बॉडी लैंग्वेज, सामने वाला का एवरीथिंग आपको जो है समझना है और उसके अकॉर्डिंग आपको बातचीत जो वहाँ पर रखनी पड़ेगी। इससे क्या होगा, सामने वाले को लगेगा कि उसका आप डुप्लीकेट कॉपी है। जैसे सामने वाला, मिररिंग का क्या मतलब है कि सामने वाला, जैसे आप आईने के सामने खड़ा होते हैं तो हूबहू आप ही का कॉपी आपके आईने में दिखता है, सुनो, तो सेम उसी तरीके से उसको लगेगा कि ये तो मेरे ही जैसा है, मैं जिस तरह का बोलता हूँ ये भी मेरे ही जैसा बोलता है। तो इससे उसका जो है इंगेजमेंट बढ़ेगा, आप दोनों में एक दूसरे में communication जो है ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से हो पाएगा, वो आपको समझ पाएगा और आप उसे समझ पाइएगा। अगला जो पॉइंट है यहाँ पे मैं आपको साथ शेयर करना चाहता हूँ कि यूज़ you word. You जो है ना, यू आपको अपना कन्वर्सेशन में, अपना सेंटेंस में, अपने बातचीत में ज़्यादा यूज़ करना है। यू मतलब तुम यानी आप। यू का इसे क्यों यूज़ करना है, देखिए होता क्या है कि सामने वाले के साथ आप बैठे हुए हैं, ऑडियंस के साथ बैठे हुए हैं या सिंगल ऑन सिंगल आप एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, तो यहाँ पे करना क्या होगा कि मतलब जैसे कि यू मतलब आपको मिलने वाला है, आपके साथ ऐसा होगा, आपको इस तरह का चीज़ें मिलेगी, आप पहुँचने वाले हैं, आपको इस तरह का टेस्टी आएगा, आप मेरे साथ जाएंगे कि नहीं, मतलब आप आप बोलना है, यू यू शब्द का ज़्यादा इस्तेमाल करना है। तो सामने वाले को क्या लगेगा, उसके साइकोलॉजी, उसके दिमाग में क्या चलेगा कि सब कुछ तो मेरे बारे में ही बात हो रहा है, मतलब चर्चा सिर्फ मेरा ही हो रहा है, मतलब उसका माइंड में ऐसा चलेगा। तो सामने वाले का साइकोलॉजी इसी तरीके से काम करता है। तो ह्यूमन साइकोलॉजी के अनुसार आपको जो है बातचीत रखनी पड़ेगी। तो यू शब्द का आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए ताकि सामने वाला अट्रैक्ट हो, आपकी बातों के साथ में है वो इंगेजमेंट बढ़े और सामने वाला आपके बा, आपकी बात को सुनना चाहे और वो आपसे अट्रैक्ट हो जाए और आपकी बातों को वो सुनता रहे, सुनता रहे, सुनता रहे। That's why आप जो यू शब्द है उसको ज़्यादा से ज़्यादा आप यूज़ करने का कोशिश कीजिए। अगला जो पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपको जेन्युइनली आपको अप्रिशिएट करना है, उसको जेन्युइनली जो है आपको उसको अप्रिशिएशन देना है, सामने वाले को जेन्युइनली इंटरेस्टेड होना है उसके ऊपर। उसका कोई ना कोई एक अच्छा चीज़ आप खोजिए, हो सकता है उसका जो है जूता यानी शू उसका अच्छा हो, हो सकता है उसका सॉक्स अच्छा हो, हो सकता है उसका ब्लेजर अच्छा हो, हो सकता है उसका टी शर्ट अच्छा हो, पेन अच्छा हो, हेयर स्टाइल अच्छा हो, एनीथिंग कुछ भी उस व्यक्ति के ऊपर आपको अच्छा दिख रहा है तो उस चीज़ के आपको तारीफ़ करना है, उसका अप्रिशिएट करना है, जेन्युइनली आपको अप्रिशिएट करना है और इंटरेस्ट लेके बात करना है। क्या बात है, आपका हेयर स्टाइल बहुत अच्छा है, अपना जूता बहुत अच्छा है, आपका ये कहाँ से लिया आपने, ब्लेजर आपके ऊपर बहुत ज़्यादा सूट करता है। मतलब जो चीज़ अच्छा लगता है उसी के ऊपर आपको अप्रिशिएट करना है, वही चीज़ के बारे में आपको तारीफ़ करना है। अच्छा, ऐसा नहीं कि उसका जूता फटा हुआ और आपको क्या करना है कि क्या बात है आपका जूता तो बहुत अच्छा दिख रहा है, ऐसे बात बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो सामने वाले को लगेगा, बिल्कुल लगेगा जेन्युइन है क्योंकि उसका जूता फटा हुआ और आप उसकी तारीफ कर रहे हैं तो लगेगा उसको कि यहाँ पे वो मेरी इंसल्ट किया, मेरा बेइज्जती किया। That's why आपको जेन्युइनली तारीफ करना है, जेन्युइनली इंटरेस्ट लेना है और जेन्युइनली अप्रिशिएट करना है उस व्यक्ति को। इस बात को आप ध्यान दीजिए और communication के दौरान, बातचीत के दौरान आप ये ज़रूर बोलिए।
अगला मेरा पॉइंट है कि आपको आर्ग्यूमेंट नहीं जीतना है, सामने वाले को दिल को जीतना है। Do not try to win argument. जो आर्ग्यूमेंट हो रहा है ना, उस सामने वाले व्यक्ति से, मानिए कोई टॉपिक के ऊपर आपका बातचीत चल रहा है, बहस चल रहा है और आप बार बार कोशिश कर रहे हैं कि इस व्यक्ति को हम हरा दें। आपको हराने का ट्राई नहीं करना है, आपको आर्ग्यूमेंट जीतना नहीं है, आपको उस झगड़े को नहीं जीतना है, सामने वाले को दिल को दिल को जीतना है ताकि वो आपका फैन बन जाए, आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाए और आपका जो है यहाँ पर काम बन जाए। हो सकता है प्लान में बैठे हुए, हो सकता है आप डील में बैठे हुए, हो सकता है आप सेल्स में बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपका कस्टमर, आपका जो क्लाइंट है या सामने वाला जो व्यक्ति है, आपका जो ऑडियंस है, वो जिस तरीके का भी हो, अगर वो आर्ग्यूमेंट करता है तो आपको जो है प्यार से उस आर्ग्यूमेंट को जो है ख़त्म कर देना है, उसकी बातों को एक्सेप्ट कर लेना है, वो जो भी क्वेश्चन करता है एक्सेप्ट कर लेना है। आपको क्या करना है, वहाँ पे आर्ग्यूमेंट को नहीं जीतना है, उसका दिल को जीतना है, उसको बोलने देना है। ज़्यादा से ज़्यादा बोलेगा, आपको सुनना है, वो उन्नीस बीस बोलेगा, आपको यहाँ पे सुनना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करना है, उसका दिल को जीतना है, उसका आर्ग्यूमेंट को आपको नहीं जीतना है। अगर आप आर्ग्यूमेंट जीतते हैं तो सामने वाले का दिल खो देते हैं, सामने वाला को आप हार जाते हैं। तो उस वजह से आपको लोग लोगों का दिल जीतना है तो आप आर्ग्यूमेंट हार जाइए। यहाँ कहते हैं ना, जो हार कर भी ना हारे उसे बाजीगर कहते हैं, राइट। ये सिनेमा का डायलॉग है ना, तो यहाँ पे ये डायलॉग बिल्कुल फिट बैठता है कि आपको हार जाना है, हार जाएंगे तो आप जीत जाएंगे, हार कर ही आप जीत जाएंगे। जो हार कर जीतते हैं उसे बाजीगर कहते हैं। तो आपको बाजीगर बनना है। नेक्स्ट जो पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि कम्यूनिकेशन स्किल को नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाने के लिए कि इस पॉइंट पे आपको ध्यान देना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको लिसनिंग करना है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आपको सुनना है। यहाँ पे आपको एट सेवेंटी परसेंट आपको सुनना है और ओनली थर्टी परसेंट आपको बोलना पड़ेगा। जी हाँ, आप सेवेंटी परसेंट तक लोगों को सुनिए। जी हाँ, आप लोगों को सुनिए, आपका आपका क्लाइंट हो सकता है, कस्टमर, ऑडियंस, आपके रिश्तेदार, घर में लोगों को आप ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए। उसको सुनने सुनना इसीलिए है ताकि आप उसको समझ पाएँ। उसको आप सुनिए ज़्यादा से ज़्यादा और उसको समझने का ट्राई कीजिए। और आप बहुत ज़्यादा कम बोलिए, ओनली थर्टी परसेंट बोलिए, जहाँ उचित हो वहीं पे बोलिए, तो सामने वाले को लगेगा कि क्या बात है, वो मुझे सुन रहा है। हर व्यक्ति चाहता है, हर दूसरा व्यक्ति चाहता है कि मुझे कोई सुने। हर व्यक्ति चाहता है उसके दिल की बात को कोई सुनने वाला हो, क्योंकि दुनिया में इतना ना एंजाइटी है, इतना इतना ना लोग वरीड है अपने फैमिली को लेकर, अपने जॉब को लेकर, अपना इकोनॉमिक कंडीशन को लेकर कि हर व्यक्ति चाहता है उसके दुख को कोई सुनने वाला हो। तो आपको सुनने वाला बनना पड़ेगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुनिए। यूज़ पैरोटिंग टेक्निक, जो पैरोटिंग टेक्निक है ना, इसको आपको यूज़ करना पड़ेगा। पैरोटिंग टेक्निक का क्या मतलब है यहाँ पे? पैरोटिंग टेक्निक से मेरा मतलब ये है कि सामने वाले को आपको क्या करना है कि सामने वाला जैसे बोलता है आपको वहीं से बात शुरू करनी है। अगर सामने वाला ये बोलता है कि मैं क्या बताऊँ, पिछले एक महीने से बहुत ज़्यादा बीमार हूँ, तो आपको क्या बोलना है यहाँ पे सिंपली, अच्छा आप पिछले एक महीने से बहुत ज़्यादा बीमार हैं तो आपको तो बहुत ज़्यादा दुख हो रहा होगा। आप ऐसे बोल सकते थे कि आप एक महीने से आपको बहुत ज़्यादा दुख हो रहा होगा, लेकिन आप उसके सेंटेंस को आप यूज़ कीजिए, उसके सेंटेंस को आप दोबारा जो है आप बोलिए। वो बोल रहा है कि मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो आप ये बोलिए कि अच्छा यहीं पे आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, वो बोल रहा है कि मेरा आज इतना पैसा जो है, मेरा आज जो है नुकसान हो गया। आप बोले अच्छा आपका इतना पैसा आज नुकसान हो गया। उसके बाद बातचीत जो है आगे बढ़ाइए, मतलब सामने वाला जिस सेंटेंस को बोल रहा है, आपको आप जब बोल रहे हैं तो उस सेंटेंस से ही आपको बात शुरू करनी है। तो सामने वाला को जब प्रॉब्लम उसका है, लेकिन आप उसकी बातों को जब जब आप रिपीट करेंगे, यहाँ पे बार बार रिपीट करेंगे, तो सामने वाले को साथ में आपका इंगेजमेंट बढ़ेगा, सामने वाले के साथ में आपका एक अच्छा communication बनेगा, उसको लगेगा कि ये मेरा अपना ही आदमी है, उसका साइकोलॉजी इसी तरीके से काम करेगा, ह्यूमन साइकोलॉजी इसी तरीके से काम करता है। तो आपको पैरोटिंग जो टेक्निक है तो इसको आपको यूज़ करना पड़ेगा। जो जहाँ से बात शुरू करता है आपको अगेन वहीं से बात शुरू करनी है, सुनो राइट। तो इस तरीके से जो है आप जो है एक बेस्ट लेवल का कम्युनिकेटर बन सकते हैं, क्योंकि communication skills एक ऐसा स्किल है जिसे किंग स्किल भी बोला जाता है और आपको हर जगह पे इसकी आवश्यकता पड़ती है। आपको एवरीवेयर, घर में, फैमिली में, आपका जो है कॉर्पोरेट में, ऑफिस में, एमएलएम में, नेटवर्क मार्केटिंग, एवरीवेयर, हर जगह पे इसकी आवश्यकता पड़ती है। दैट्स वाई इस स्किल को आप मास्टरी जरूर कीजिए। तो दोस्तों मैंने बहुत सारे वीडियोस और भी Communication skills के ऊपर आप सभी के लिए बनाए हैं, तो आप और भी वीडियो को देखने के लिए नीचे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वो सारे वीडियोस का लिंक दे के रखा है, तो आप सारे वीडियो को चेकआउट जरूर कीजिए। और अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तब तक के लिए take care and bye bye.